स्वागत है आपका आपके अपने YouTube channel Jeet classes India पर। यहां आपको आज मैराथन क्लास के अंतर्गत आपको प्रथम मूल्यांकन प्रपत्र के अंतर्गत तीन सब्जेक्ट के एक साथ सोल्यूशन दिए जाएंगे। जी हाँ दोस्तों, पहली बार यूट्यूब पर जो है आपको तीन सब्जेक्ट का आंसर जो है एक ही वीडियो पर मिलेगा। मैराथन क्लास चलेगी आपका लगभग 20 मिनट का होगा। सभी क्वेश्चन के आपको सोल्यूशन प्रोवाइड कराएंगे, बिल्कुल आपको हिलना नहीं है। यहाँ पर आपको जो है इतिहास, इसके साथ आपको भूगोल और राजनीतिक शास्त्र, तीन सब्जेक्ट के आंसर एक ही वीडियो पर उपलब्ध कराएंगे। तो चलिए इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं। इस वीडियो को भौकाल कर देंगे, ठीक है, गर्दा उड़ा देंगे, धुआं धुआं कर देंगे। चलिए स्टार्ट करते हैं। पहले क्वेश्चन आपका यहाँ पे इतिहास का पहले करेंगे, इसके बाद आपका हम यहाँ पे भूगोल का कराएंगे और लास्ट में आपका जो है राजनीतिक शास्त्र का कराएंगे। तो चलिए स्टार्ट कर दीजिए। पहला क्वेश्चन आपका यहाँ पे दिया गया है, हड़प्पा सभ्यता का पूर्वी स्थल आलमगीर किस राज्य में स्थित है? तो आपका इसका करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा? उत्तर प्रदेश इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर सेकंड पर देखिए, हड़प्पा सभ्यता का कालक्रम क्या था? तो इसको आपको आंसर लिखना है 2600 ईस्वी पूर्व से लेकर आपका क्या हो जाएगा यहाँ पे 1900 ईस्वी पूर्व, यानी कि आपका पहला करेक्ट आंसर हो जाएगा। वीडियो पर पहली बार विजिट कर रहे हैं तो वीडियो को दिल से लाइक करिए, क्योंकि आपके लिए हम काफी मेहनत करते हैं, और साथ ही चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए, ठीक है, क्योंकि अभी आने वाले आपका जो है आपका सेकंड आपका मूल्यांकन प्रपत्र आने वाला है, ठीक है। सभी महीनों में आपके जो है हर सब्जेक्ट के आंसर यहाँ पे प्रोवाइड कराए जाएंगे लगातार। क्वेश्चन नंबर थर्ड देखिए, यहाँ पे लिखा है हड़प्पा सभ्यता में नहरों के अवशेष मिले हैं, तो कहाँ पे मिले हैं? तो इसका सही आंसर आपका हो जाएगा सोरतु घई, ठीक है, करेक्ट आंसर आपका बी नंबर हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर चलते हैं चौथे पर, तो इसमें आपका क्वेश्चन क्या लिखा है, हड़प्पा सभ्यता का सबसे उत्तरी भाग कौन सा कहलाता है? तो राइट आंसर आपका हो जाएगा रंगपुर का करेक्ट आंसर हो जाएगा डी नंबर। क्वेश्चन नंबर पांच देखिए, हड़प्पा सभ्यता का पूर्व से पश्चिम तक का विस्तार कितना है? करेक्ट आंसर आपका जो है 1600 किलोमीटर हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर छह पर देखिए, हड़प्पा सभ्यता में ईंटों की लंबाई, चौड़ाई और ऊंचाई का अनुपात क्या था? तो इसका आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा चार अनुपाते दो अनुपाते एक। जी हाँ दोस्तों, पहला आपका जो है करेक्ट आंसर हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर सात है, एक सींग वाला जानवर की सभ्यता की मुहरों की प्रमुख विशेषता है, तो इसका आपका सही आंसर यहाँ पे हो जाएगा हड़प्पा सभ्यता हो जाएगा, ठीक है। इसके बाद देखिए क्वेश्चन नंबर आठ पे आपका क्या लिखा है, हड़प्पा सभ्यता को अन्य किस नामों से जाना जाता है? तो इसका आपका सही आंसर हो जाएगा सिंधु घाटी सभ्यता भी इसे कहते हैं। क्वेश्चन नंबर यहाँ पे नौ देखिए, भारतीय पुरातत्व सर्वेक्षण विभाग के प्रथम डायरेक्टर जनरल कौन थे? तो इसका सही आंसर आपका हो जाएगा अलेक्जेंडर कनिंघम हो जाएगा, जो आपका बी नंबर करेक्ट हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर चलते हैं नेक्स्ट हमारा यहाँ पे दसवां क्वेश्चन। तो आपको लास्ट तक वीडियो तक बने रहना है, बिल्कुल स्किप नहीं करना है, क्योंकि आपके जो है अभी इसमें भूगोल और इसके साथ ही अभी राजनीति शास्त्र के आंसर यही बताए जाएंगे, ठीक है। क्वेश्चन नंबर दस पर चलिए, यहाँ पे क्वेश्चन है, हड़प्पा सभ्यता की सबसे विशिष्ट पुरातत्व पूरा वस्तु कौन सी है? तो इसका आपका सही आंसर हो जाएंगे मुहरें। क्वेश्चन नंबर ग्यारह पर देखिए, हड़प्पा सभ्यता की सम, समकालीन सभ्यता कौन थी? तो इसकी समकालीन सभ्यता कहलाता है जो ईरान और इराक में है हमारा है कौन सा? मेसोपोटामिया की सभ्यता। क्वेश्चन बारह पर देखिए, सेल खड़ी नामक पत्थर किन क्षेत्रों में पाया जाता है? तो इसका आंसर आपका हो जाएगा गुजरात और आपका राजस्थान दोनों में पाया जाता है, यानी कि आपका द नंबर सही हो जाएगा, आ और बा हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर यहाँ पे देखिए तेरह नंबर, इसमें क्या लिखा है दोस्तों आपका, इसमें लिखा है हड़प्पा सभ्यता में किन जानवरों को पाला जाता था? तो इसका आपका सही आंसर हो जाएगा भेड़, बकरी, भैंस। कौन सा? पहला ही आपका जो है करेक्ट हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर चौदह देखिए, मिट्टी से बने हल के प्रतिरूप किस स्थल से मिले हैं? तो इसका आंसर आपका हो जाएगा बनावली, हरियाणा आपका करेक्ट हो जाएगा। क्वेश्चन पंद्रह में देखिए, किस पुरातत्व से एक साथ दो अलग अलग फसलें उगाए जाने के साक्ष्य मिले हैं? तो इसका आपका आंसर हो जाएगा कालीबंगा। ठीक है, क्वेश्चन नंबर सोलह का देख लीजिए, उत्खनन से प्राप्त वस्तुएं क्या कहलाती हैं? तो आपका ये कहलाता है पुरातात्विक स्रोत कहलाता है। ठीक है, तो देखिए हमने यहाँ पे सोलह क्वेश्चन कर लिए हैं। इसके बाद चलिए सोलह से लेकर सत्रह से लेकर आप यहाँ पे बीस तक का देख लीजिए। यहाँ पे क्वेश्चन आपका दिया है, हड़प्पा सभ्यता में खेत जोतने हेतु तो किस पशु का प्रयोग किया जाता था? इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा आपका भैंसा। आपने देखा है ना मोहनजोदाड़ो पिक्चर आपने देखा होगा, उसमें हीरो कौन थी? तो आपके हीरो थे आप जो देश के सबसे फेमस और हैंडसम हमारे कहलाते हैं ऋतिक रोशन, और उसकी एक्ट्रेस कौन थी? तो पूजा हेगड़े थी। आपको बहुत प्यारा पिक्चर लगा होगा, यदि आपने नहीं देखा है, आप समझना चाहते हैं कि मोहनजोदड़ो या फिर आपका जो है हड़प्पा सभ्यता क्या है, तो आप इस फिल्म को जरूर देखिएगा। ठीक है, इसके बाद देखिए क्वेश्चन नंबर अठारह पर देखिए, हड़प्पा सभ्यता में अनाज पीसने का एकमात्र साधन कौन सा था? तो यहाँ पे आपका जो हो जाएगा उपयुक्त में से आपका कोई नहीं हो जाएगा। ठीक है, इसमें जो है कोई भी ऐसे पीसने के लिए वहाँ पे चीज़ें नहीं रहती थी पहले। ठीक है, क्वेश्चन नंबर आपका डी सही हो जाएगा आपका यहाँ पे। क्वेश्चन नंबर उन्नीस पर देखिए, थार रेगिस्तान से लगा हुआ पाकिस्तान का रेगिस्तान क्षेत्र क्या कहलाता है? तो ये आपका कहलाता है, पहला ही आपका सही आंसर हो जाएगा चोलिस्तान कहलाया जाएगा। क्वेश्चन नंबर बीस आपका लास्ट हो जाएगा यहाँ पे। तो देखिए यहाँ पे लास्ट क्वेश्चन यहाँ पे दिया है, हड़प्पा सभ्यता स्थलों से किन अनाजों के प्रमाण मिले हैं? तो इसका करेक्ट आंसर आपका जो सभी कुछ वहां पे मिलता था, गेहूं भी था, जौ भी था और सफेद चना, यानी कि आपका उपयुक्त सभी हो जाएगा। तो देखिए हमने सक्सेसफुल यहाँ पे बीस क्वेश्चन कर लिए हैं। आपके यहाँ पे इतिहास यानी कि आपका हिस्ट्री का कंप्लीट हो चुका है। चलिए अब चलते हैं आपका भूगोल पर क्वेश्चन का यहाँ पे आंसर देखेंगे। तो बच्चों आपके लिए इतना मेहनत करते हैं, एक ही वीडियो पर तीन तीन सब्जेक्ट आपके लिए लाए हैं। ठीक है, क्योंकि मैं आपसे व्यू नहीं चाहता हूँ कि आप मेरे अलग अलग सब्जेक्ट के व्यू देखिए जिससे सिर्फ मुझे फायदा हो। मैं चाहता हूं कि आपको एक ही वीडियो पर सभी क्वेश्चन के सोल्यूशन मिल जाए, आपको भटकना ना पड़े, गलत आंसर आपको ना मिले। इसलिए यदि पहली बार विजिट कर रहे हैं तो दिल से दिल से आप जो है मेरे चैनल को सब्सक्राइब करिएगा, आपको दिल की गहराइयों से धन्यवाद दिया जाएगा। ठीक है, क्वेश्चन नंबर यहाँ पे देखिए आपका जो है, यहाँ पे स्टार्ट करते हैं भूगोल का। तो पहले क्वेश्चन का आंसर आपका क्या हो जाएगा बच्चों? तो यहाँ पे आपका हो जाएगा क्वेश्चन लिखा है मानव भूगोल के जनक कौन कहलाते हैं? तो इसका आंसर हो जाएगा फ्रेडरिक रेटजल करेक्ट आंसर हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर सेकंड में देखिए, भूगोल के पिता किसे कहा गया है? तो इसका आंसर आपका हो जाएगा हिकेटियस को जो है भूगोल का पिता कहा जाता है। क्वेश्चन नंबर यहाँ पे थर्ड में देखिए, मानव भूगोल के अध्ययन क्षेत्र को दो वर्गों में विभक्त किसने किया है? तो इसका आपका सही आंसर हो जाएगा हंटिंगटन, करेक्ट आंसर आपका हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर चौथा देख लीजिए, रुको और जागो नव निश्चयवाद संकल्पना किसने प्रस्तुत की थी? तो इसका आपका हो जाएगा ग्रिफिथ टेलर, यहाँ पे करेक्ट आंसर हो जाएगा। ठीक है, आपको यहाँ पे एक भी गलत आंसर नहीं दिया जाएगा, आपको वीडियो पर लास्ट तक जरूर बने रहना है। क्वेश्चन नंबर पांच में देखिए, मानव भूगोल अस्थिर पृथ्वी की क्रियाशील मानव के बीच परिवर्तनशील संबंधों का अध्ययन है, परिभाषा प्रस्तुत है। तो इसका आपका सही आंसर क्या हो जाएगा बच्चों? पांच का आपका हो जाएगा एलन सैंपल हो जाएगा। ठीक है, आपका डी नंबर सही हो जाएगा, यानी कि आपका ये वाला हो जाएगा। ठीक है, क्वेश्चन नंबर यहाँ पे देखिए छह नंबर का, एंथ्रोपोजियोग्राफी पुस्तक के रचयिता कौन है? तो इसका आंसर आपको लगा देना है रेटजेल लगा देना है। ठीक है, सा नंबर क्वेश्चन नंबर सात में देख लीजिए, यहाँ पे लिखा है निम्न में से जर्मन भूगोलवेत्ता नहीं है, तो जर्मनी से कौन नहीं है? तो यहाँ आपका जो आंसर हो जाएगा एलन सैंपल जो है आपका राइट आंसर हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर देखिए यहाँ पे आठवां चलते हैं, तो आठवां में आपका क्वेश्चन दिया है निर्वाचन भूगोल व सैन्य भूगोल निम्न में से मानव भूगोल के किस क्षेत्र से संबंधित है? तो इसका आंसर आप लगा दीजिए, बहुत ही सिंपल सा आंसर हो जाएगा, राजनीतिक भूगोल हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर नौ पर देखिए, 2018 के अनुसार विश्व में एशिया महाद्वीप का जनसंख्या घनत्व कितना है? तो इसका आपका सही आंसर 146 हो जाएगा, यानी कि आपका क्या हो जाएगा, एक किलोमीटर में 146 लोग ये आपका घनत्व निकलता है। इसके बाद चलिए चलते हैं क्वेश्चन नंबर 10 पर, तो यहाँ का क्वेश्चन का आंसर हो जाएगा निम्न में से कौन सा एक जनसंख्या परिवर्तन का घटक नहीं है? इसमें आपको लिख देना है घनत्व, करेक्ट आंसर हो जाएगा। ठीक है, क्वेश्चन नंबर यहाँ पे देखिए ग्यारह, विश्व की कितनी प्रतिशत जनसंख्या उत्तरी गोलार्ध में पाई जाती है? उत्तरी गोलार्ध में हमारा भारत भी आता है। ठीक है, पूरा एशिया जो है उत्तरी गोलार्ध में बसा हुआ है। तो यहाँ पे आपका आंसर क्या हो जाएगा, 90% हो जाएगा। देखिए 90% पूरे विश्व की जनसंख्या जो है सिर्फ आपका उत्तरी गोलार्ध में बसा हुआ है। इसके बाद आपका यूरोप, अमेरिका, ऑस्ट्रेलिया कुछ भी ले लीजिए, बहुत कम जनसंख्या वहाँ पे है। इंडिया और अगर चीन को लगा लिया जाए तो सीधे सीधे 50% तो दो ही देश जनसंख्या कवर कर लेते हैं पूरे विश्व का। ठीक है, इतना ज़्यादा जनसंख्या हमारे यहाँ पे पाए जाते हैं। अब देखिए इस समय पर 19% हो चुका है भारत का विश्व में, और इसी के साथ वहाँ चीन का भी लगभग हो चुका है 19 के आसपास। ठीक है, तो ये आपका है क्वेश्चन नंबर 12 पर देखिए, निम्न में से कौन सा कारण भारत में पुरुष प्रवास का मुख्य कारण है? तो आपका यहाँ पे आंसर क्या हो जाएगा, काम और रोजगार करेक्ट हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर यहाँ पे देखिए 13 का, तो इसमें आपका क्वेश्चन दिया गया है किस जनगणना में पिछले निवास के स्थान पर गणना के स्थान पर रुकने की अवधि को भी जनसंख्या में प्रथम बार शामिल किया गया है? करेक्ट लगा देना है 1981। ठीक है, वीडियो आपको पसंद आ रही है तो चैनल को सब्सक्राइब और वीडियो को लाइक जरूर करिएगा। क्वेश्चन नंबर यहाँ पे देखते हैं 14 नंबर पे, भारत में सभी अवधियों में किस पड़ोसी देश का अप्रवासियों का प्रतिशत सर्वाधिक है? तो इसका आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा बांग्लादेश में जो है सर्वाधिक है। बांग्लादेश के शरणार्थी हमारे भारत बहुत ज़्यादा यहाँ पे रहने लगे हैं असम में। ठीक है, बात करें आपका पंद्रह क्वेश्चन में, तो निम्न में से कौन सा एक प्रतिकर्ष कारक नहीं है? तो इसका आपका आंसर हो जाएगा जल अभाव। ठीक है, कौन सा हो जाएगा? जल अभाव हो जाएगा, यानी जलाभाव। क्वेश्चन नंबर सोलह का देखिए, विश्व की जनसंख्या सन 2018।
में कितनी थी? तो इसका सही आंसर आपका क्या हो जाएगा बच्चों? यहाँ पे आपका सही आंसर हो जाएगा सा नंबर 760 करोड़ हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर 17 में देखिए, पृथ्वी की दो तिहाई जनसंख्या उसके लगभग कितने प्रतिशत भाग पर निवास करती है? तो इसको आपको करेक्ट आंसर यहाँ पे लगा देना है, 14% हो जाएगा, ठीक है। क्वेश्चन नंबर 18 पर देखिए, विश्व की जनसंख्या का लगभग 75% प्रतिशत भाग कहाँ निवास करती है? तो ये आपका निवास करती है उत्तरी ध्रुवों पर, ठीक है। क्या हो जाएगा आपका? उत्तरी ध्रुवों पर। क्वेश्चन नंबर देखिए यहाँ पे जो है 19 दिया है, जनसंख्या घनत्व को प्रभावित करने वाले आपके कारक कौन से हैं? तो यहाँ आपका जो है देखिए कौन कौन सा लिखा है, स्थिति, जलवायु, मृदाएं, औद्योगिकीकरण। तो आपका सही आंसर हो जाएगा औद्योगिकीकरण। क्वेश्चन नंबर लास्ट यहाँ पे हो जाएगा, निम्न में से आर्थिक घनत्व निकालने का सूत्र है। इसका आंसर हो जाएगा पहला नंबर, जनसंख्या बटे आपका क्षेत्रफल हो जाएगा, ठीक है। ये आपका आर्थिक घनत्व निकालने का सूत्र कहलाता है। चलिए चलते हैं, अब यहाँ पे हम करेंगे राजनीति विज्ञान के सभी क्वेश्चन के सोल्यूशन, ठीक है, क्योंकि बच्चों का बहुत सारा डिमांड था कि सर जो है मैराथन क्लास के अंतर्गत आपको जो है एक ही वीडियो पर आपको कई विषयों के आंसर उपलब्ध करा दिए जाएं। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। यहाँ पे आपका जो है राजनीति शास्त्र के क्वेश्चन का आंसर। तो यहाँ पे देखिए पहला क्वेश्चन आपका दिया है, उन्नीस सौ बावन के पहले आम चुनाव में लोकसभा के साथ साथ डैश डैश के लिए चुनाव कराए गए। तो आपका इसमें राइट आंसर क्या हो जाएगा? भारत के राष्ट्रपति पद के लिए कराया गया था। क्वेश्चन नंबर सेकंड आपका दिया है, डैश डैश लोकसभा के पहले आम चुनाव में 16 सीट जीतकर दूसरे स्थान पर कौन थे? तो यहाँ पे आपका हो जाएगा प्रजा सोशलिस्ट पार्टी, यानी पहला आपका सही आंसर हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर थर्ड पर देखिए, यहाँ आपका क्वेश्चन दिया गया है, डैश डैश स्वतंत्र पार्टी का एक निदेशक सिद्धांत था। तो इसका आंसर आपका क्या हो जाएगा? यहाँ हो जाएगा रियासतों का आपका बचाव, करेक्ट आंसर हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर फोर्थ में देखिए, स्वतंत्र पार्टी अस्तित्व में आई, तो चौथा का आपका आंसर क्या हो जाएगा? 1960 हो जाएगा, ठीक है। अब देखिए इसके बाद आपका पांचवा है, इस दल ने निजी क्षेत्र को खुली छूट देने की तरफदारी की, तो किसने किया था? तो ये आपका हो जाएगा कम्युनिस्ट भी हो जाएगा, स्वतंत्र भी हो जाएगा, भाजपा, यानी कि आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा उपरोक्त सभी। क्वेश्चन नंबर यहाँ पे छह नंबर दिया है, निम्नलिखित में से स्वतंत्र पार्टी संबंधित नहीं है, तो कौन नहीं थे यहाँ पे? तो आपके जो है यहाँ पे मीनू मसानी जो है स्वतंत्र पार्टी से संबंधित नहीं थे। क्वेश्चन नंबर सातवें पर चलते हैं। वीडियो अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक जरूर करना है आपको, ठीक है। इसमें आपका टारगेट रखते हैं कि आप जो है वन के जो है यहाँ पे लाइक आप प्रोवाइड कराएंगे। क्वेश्चन नंबर देखिए, भारतीय जनसंघ का गठन कब हुआ था? करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा? उन्नीस सौ आपका इक्यावन करेक्ट आंसर हो जाएगा, ठीक है। इसके बाद देखिए क्वेश्चन नंबर आठ दिया है, हिंदी को राजभाषा बनाने के आंदोलन में यह पार्टी सबसे आगे थी, कौन थी? तो इसका आंसर आपका हो जाएगा यहाँ पे कांग्रेस पार्टी। क्वेश्चन नंबर सात देखिए, भारतीय जनसंघ का गठन कब हुआ था? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा 1960 में इसका गठन हुआ था। क्वेश्चन नंबर आठ है, हिंदी को राजभाषा बनाने के आंदोलन में यह पार्टी सबसे आगे थी, तो इसका करेक्ट आंसर कौन सा हो जाएगा? कांग्रेस पार्टी, ठीक है। अब देखिए जो है इसके बाद आपका नौवां क्वेश्चन का आंसर क्या हो जाएगा यहाँ पे, हमारा संविधान अंगीकृत किया गया, कब किया गया? तो आपका 26 जनवरी 1900 को किया गया था। स नंबर करेक्ट हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर दस में लिखा है, भारत के पहले चुनाव आयुक्त कौन थे? तो इसका सही आंसर हो जाएगा सुकुमार सेन जो है भारत के पहले आपका चुनाव आयुक्त थे। ठीक है, क्वेश्चन नंबर ग्यारह में लिखा है, भारत में लोकसभा के पहले आम चुनाव हुए तो कब हुए थे? उन्नीस सौ तिरपन में आपका जो है यहाँ पे आम चुनाव पहली बार हुआ था। क्वेश्चन नंबर बारह में लिखा है, लोकसभा के पहले आम चुनाव के कांग्रेस ने कुल कितने सीटें जीती? तो इसका आपका बारह का सही आंसर क्या हो जाएगा बच्चों? यहाँ पे तीन सौ पैंसठ सीट हो जाएगा, बी नंबर करेक्ट आंसर हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर चलते हैं आपका तेरह, तो तेरह में आपका लिखा है, लोकसभा के पहले आम चुनाव में कांग्रेस ने कितने प्रतिशत मत प्राप्त किए थे? तो आंसर इसका हो जाएगा seventy one percent. Question number fourteen में है, बाकी देशों में से एक पार्टी का प्रभुत्व तथा भारत में कांग्रेस पार्टी के प्रभुत्व के बीच का बड़ा अंतर था, तो इसका आंसर हो जाएगा ब नंबर, कांग्रेस का चुनाव लोकतांत्रिक था। ठीक है, क्वेश्चन नंबर यहाँ पे देखिए आपका पंद्रह है, सोशलिस्ट पार्टी बनी कब बनी? तो आपका सोशलिस्ट पार्टी जो बना था 1945 में बन गया था। ठीक है, क्वेश्चन नंबर सोलह लिखा है, कांग्रेस सोशलिस्ट पार्टी के संस्थापक थे, तो इसका राइट आंसर आपका हो जाएगा Shyama Prasad Mukherjee. Question number seventeen का क्वेश्चन देखिए यहाँ पे सत्रह में लिखा है, निम्नलिखित में से कौन सा कथन कांग्रेस के संबंध में आपका गलत है? ठीक है, तो इसका आंसर क्या हो जाएगा यहाँ पे ब नंबर सही हो जाएगा, कांग्रेस ने परस्पर विरोध हितों के कई समूहों को एक साथ जोड़ा। ठीक है, ये आपका आंसर हो जाएगा। इसके बाद अठारहवां क्वेश्चन यहाँ पे, आजादी के तुरंत बाद किस पार्टी ने माना कि उन्नीस सौ सैंतालीस में सत्ता का जो हस्तांतरण हुआ था वह सच्ची आजादी नहीं है? तो इसका आंसर हो जाएगा कम्युनिस्ट पार्टी हो जाएगा, स नंबर। क्वेश्चन नंबर उन्नीस है, भारतीय जनसंघ के संस्थापक कौन थे? करेक्ट आंसर आपका हो जाएगा Shyama Prasad Mukherjee. Question number last आपका है, आज की भारतीय जनता पार्टी की जड़ें इस दल में है, तो क्या आंसर हो जाएगा यहाँ पे आपका, यहाँ पे आज भारतीय जनता पार्टी की जो जड़ें इस दल में है, तो इसका करेक्ट आंसर आपका यहाँ पे हो जाएगा सोशलिस्ट पार्टी हो जाएगा। ठीक है, तो देखिए हमने सभी क्वेश्चन के आंसर यहाँ पे कर लिए हैं। तो प्यारे साथियों यहाँ पे देखिए हमने सभी क्वेश्चन के सोल्यूशन आपको करा दिए हैं। आपका राजनीतिक शास्त्र हो चुका है, इतिहास भूगोल हो चुका है। तो यदि आपको ये वीडियो हेल्पफुल लगा है तो प्लीज़ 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 इस चैनल को सब्सक्राइब जरूर करिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो पर। जय हिंद, जय भारत।